नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, मैं पर डे अलग अलग टॉपिक के क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, क्योंकि gk सेक्शन में बहुत सारे टॉपिक्स से क्वेश्चंस बनते हैं। आज हम इस वीडियो में geography के 40 क्वेश्चंस कवर करेंगे। ये वो प्रश्न है जो geography के नाम पर बेसिक क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो इनको याद कर लीजिए, क्योंकि 3 से 4 नंबर की geography हर एग्जाम में gk सेक्शन में पूछी जाती है। बाकी तो आप समझदार हैं ही। अगर वीडियो पर पहली बार हैं, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कल के वीडियोस भी आपको मिल सके, क्योंकि पर डे 3 टॉपिक के वीडियो अपलोड होते हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 1 पूछा गया है आपसे, हिमालय पर 3600 मीटर से अधिक ऊंचाई पर पाई जाने वाली वनस्पति क्या कहलाती है? वो वनस्पति जो हिमालय पर पाई जाती है, 3600 मीटर से अधिक ऊंचाई पर पाई जाती है, उस वनस्पति को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं अल्पाइन तृणभूमि। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह मानव द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह था? इनमें से कौन सा ग्रह मानव के द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह था? तो राइट आंसर हो जाएगा यूरेनस। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। यूरेनस मानव के द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यूरेनस सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, कॉन्टिनेंट ऑफ कंट्रास्ट किसे कहा जाता है? कॉन्टिनेंट ऑफ कंट्रास्ट किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए इन महाद्वीपों में से एशिया महाद्वीप को जो है कॉन्टिनेंट ऑफ कंट्रास्ट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे पर्वतों का सागर कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? तो इस पर उठने वाली ऊंची ऊंची लहरें और पर्वतों के बीच में उपस्थित होने के कारण इस सागर को Columbia, option number British Columbia, option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। पर्वतों का सागर कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटिश कोलंबिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर इनमें से किसे कहा जाता है? दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर है कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से माउंट टिटलिस कहां पर स्थित है? निम्नलिखित में से माउंट टिटलिस कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। माउंट टिटलिस स्विट्जरलैंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, निर्विवादित भारतीय सीमा क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी इनमें से कौन सी है? निर्विवादित भारतीय क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी जो है, निर्विवादित भारतीय सीमा क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी इनमें से नंदा देवी। ऑप्शन में से राइट आंसर हो जाएगा नंदा देवी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, सूर्य की परिक्रमा में कौन सा ग्रह सर्वाधिक समय लेता है? सूर्य की परिक्रमा में परिक्रमा करने में कौन सा ग्रह इन चार ऑप्शन में से सर्वाधिक समय लेता है? तो राइट आंसर हो जाएगा बृहस्पति ग्रह। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सूर्य की परिक्रमा करने में बृहस्पति ग्रह जो है इन चार ऑप्शन में सबसे ज्यादा समय लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मानव भूगोल में क्रियाशीलता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? मानव भूगोल में क्रियाशीलता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा जे बुंश ने। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। मानव भूगोल में क्रियाशीलता का सिद्धांत जो है जे बुंश ने प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, पृथ्वी द्वारा प्रसारित रेडियो तरंगों को वापस पृथ्वी पर कौन परावर्तित कर देता है? पृथ्वी द्वारा प्रसारित रेडियो तरंगों को वापस पृथ्वी पर कौन परावर्तित कर देता है? तो राइट आंसर हो जाएगा तापमंडल। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। पृथ्वी द्वारा प्रसारित रेडियो तरंगों को वापस पृथ्वी पर जो है तापमंडल परिवर्तित कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, समुद्र का जल औसतन कितना खारापन रखता है अपने आप में? समुद्र के जल में औसतन कितना खारापन होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन दशमलव पांच प्रतिशत। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। समुद्र के जल में औसतन खारापन जो है तीन दशमलव पांच प्रतिशत तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से तकला माकन मरुस्थल कहां पर स्थित है? निम्न में से तकला माकन मरुस्थल जो है कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा तकला माकन मरुस्थल जो है मध्य एशिया में है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, तकला माकन मरुस्थल मध्य एशिया में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव देखने को मिलता है? निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव देखने को मिलता है? तो राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव जो है तमिलनाडु इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सौर मंडल में किस उपग्रह में जीवन की संभावनाएं विद्यमान है? सौर मंडल में कौन सा उपग्रह है जिसमें जीवन की संभावनाएं जो है विद्यमान है? तो राइट आंसर है यूरोपा। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सौर मंडल के यूरोपा उपग्रह में जीवमंडल जीवन की जो है संभावनाएं विद्यमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से अधिकांश भूपर्पटी किस सेल से बनी होती है? इनमें से अधिकांश भूपर्पटी जो है किस सेल की बनी हुई है? तो आग्नेय सेल की बनी हुई है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से गोलन हाइट्स कहां पर स्थित है? इनमें से गोलन हाइट्स जो है कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा मध्य पूर्व में। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मध्य पूर्व एशिया गोलन हाइट्स इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर मध्य पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, निम्न में से सर्वाधिक वार्षिक वर्षा कहां पर होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा कहां पर होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा Amazon basin. Option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अमेजन बेसिन में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा होती है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, कौन सी पर्वत की चोटी पृथ्वी के केंद्र से सुदूरतम बिंदु है?
कौन सी पर्वत चोटी जो है पृथ्वी के केंद्र से सुदूरतम बिंदु है? राइट आंसर हो जाएगा तो माउंट जिन चिंजो Chimborazo, Mount Chimborazo. Option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कौन सी पर्वत चोटी पृथ्वी के केंद्र से सुदूरतम बिंदु है? तो माउंट चिम्बोराजो इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसको मानव भूगोल का पिता कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा कार्ल रिटर को। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कार्ल रिटर को मानव भूगोल का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है निम्नलिखित में से ओजोन परत कहां पर स्थित है? निम्न में से ओजोन परत कहां पर स्थित है? तो समताप मंडल में ओजोन परत है। ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा समताप मंडल इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से भारत किस गोलार्ध में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा तो भारत जो है उत्तर और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? निम्न में से कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? तो कांगो नदी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। विषुवत रेखा को दो बार काटती है, राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से ग्रीनविच रेखा तथा विषुवत रेखा का प्रतिवेदन बिंदु कहां पर स्थित है? निम्न में से ग्रीनविच रेखा और विषुवत रेखा का प्रतिवेदन बिंदु कहां पर है? तो अटलांटिक महासागर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ग्रीनविच और विषुवत रेखा का प्रतिवेदन बिंदु अटलांटिक महासागर पर स्थित। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मांजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? तो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मांजुली का नदी का निर्माण, नदी द्वीप मांजुली का निर्माण करने वाली नदी ब्रह्मपुत्र है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से प्रायः गर्मी जो है किस कारण से आती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से गर्मी जो है प्रायः किस कारण से आती है? तो विकिरण के माध्यम से। ऑप्शन नंबर रेडिएशन, विकिरण के माध्यम से जो है गर्मी आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो जोग गरसोप्पा जलप्रपात जो है भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो है शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो माउंट किलिमंजारो, माउंट किलिमंजारो जो है ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भागीरथी नदी कहां से निकलती है? तो भागीरथी नदी जो है गोमुख से निकलती है। ऑप्शन नंबर गोमुख इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भारत के स्थलाकृतिक नक्शे को कौन बनाता है? भारत के जो मैप आप देखते हैं उसको कौन बनाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा survey of India, option number B इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है कौन सा राज्य हाथी दांत और चंदन की नक्काशियों के लिए जाना जाता है?
कौन सा राज्य हाथी दांत और चंदन की नक्काशियों के लिए जाना जाता है? तो कर्नाटक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। हाथी दांत और चंदन की नक्काशियों के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा स्थान सिंधु और गंगा नदी जल प्रणाली के विभाजन पर स्थित है? कौन सा स्थान गंगा, माफ करिएगा, सिंधु नदी और गंगा नदी के जल प्रणाली के विभाजन पर स्थित है? तो अंबाला इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत में स्थापित पहला राष्ट्रीय उद्यान कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है। राइट आंसर हो जाएगा कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जिस राज्य में उसके गवर्नर का नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार के उर्वरक के लिए भारत पूरी तरीके से आयात पर निर्भर है? किस प्रकार के उर्वरक के लिए भारत पूरी तरह आयात पर निर्भर है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा पोटास उर्वरक इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। भारत पोटास उर्वरक के आयात के लिए पूरी तरीके से निर्भर है आयात पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के निम्नलिखित शहर में से किसने पहली बार व्यावसायिक रूप से बिजली का उपयोग किया था? भारत के निम्नलिखित शहर में से किसने व्यावसायिक रूप से बिजली का उपयोग किया था? तो राइट आंसर है दार्जिलिंग। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रावी नदी पर बना उच्चतम बहुउद्देशीय बांध कौन सा है? तो रावी नदी पर बना उच्चतम बहुउद्देशीय बांध रणजीत सागर है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप कौन से हैं? तो विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया और यूरोप हैं। राइट आंसर है option number C. Next question देखते हैं, निम्न में से कौन सी गर्त हिंद महासागर में स्थित है? तो राइट आंसर है गर्त या खाड़ी, यहां पर सही उत्तर हो जाएगा सुंडा गर्त। ऑप्शन नंबर हिंद महासागर में स्थित है। राइट आंसर है सुंडा गर्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा सौरमंडल कौन सी आकाश गंगा में स्थित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हमारा सौरमंडल जो है मंदाकिनी नाम की आकाश गंगा में जो है स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से अरावली पर्वत शिखर की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा गुरु शिखर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है अरावली पर्वत शिखर की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है। अच्छा, आप मुझे बताइए धूपगढ़ कौन से पर्वत शिखर की सबसे ऊंची चोटी है या चोटी है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना आंसर शेयर करिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, ग्रुप में शेयर करिएगा और अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।